तो आप सभी को नमस्ते, प्रणाम। मैं आपका अपना ठाकुर Prakhar Singh और रात के दस बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है बदस्तूर जारी है। आज की कहानी के आगे पीछे कुछ भी नहीं कहूँगा, सीधा सीधा कहानी का रुख करूँगा। और इस कहानी की शुरुआत होती है साल 2012 से। उत्तर प्रदेश में एक बेहद मशहूर जगह नोएडा, और इसी नोएडा में एक गांव है रायपुर गांव, और बात कर रहा हूं इसी साल 2012 की शुरुआत की। इसी रायपुर गांव में एक परिवार रहा करता था। परिवार के जो मुखिया थे उनका नाम था पालेराम। उनके दो बच्चे थे, एक का नाम आकाश, दूसरे का नाम रविंद्र। उनको पढ़ाया लिखाया, बड़ा किया। आकाश वहीं नोएडा में रह के नौकरी करने लगा। इधर रविंद्र भी बड़ा हो रहा था, पढ़ाई लिखाई कर रहा था। जो पालेराम थे वो पेशे से समाज सेवक थे, यानी जो आसपास कुछ गलत हो तो उसकी आवाज़ उठाएं, किसी के साथ कहीं अन्याय हो तो उसकी लड़ाई लड़ें, किसी को कोई दुख तकलीफ हो तो वहाँ जाके कंधे से कंधा मिला के खड़े हो जाएं। इस वजह से आसपास के लोग पालेराम का काफ़ी सम्मान करते थे। पालेराम भी अगर कहीं कुछ दिक्कत देखते, कहीं कुछ गड़बड़ी देखते, कुछ ऐसा जो गैरकानूनी हो, कुछ ऐसा जो किसी गरीब के साथ अन्याय हो रहा हो, तो ऐसे तमाम जगहों पे पालेराम अक्सर खड़े दिखाई देते। पालेराम ऐसे काम करते रहे। इस काम करने के दौरान पालेराम के कई दुश्मन भी बने, कई लोगों से अच्छी दोस्ती भी हुई। ऐसे ही साल 2012 में पालेराम देखते हैं कि वहीं पे एक यमुना खादर जगह है और उसी यमुना खादर पे कुछ लोग अवैध खनन कर रहे हैं बालू का। अब बालू का अवैध खनन, अब कायदे से अधिकार सरकार के पास है, कुछ लोग चुरा रहे थे। अब ये चीज़ जब पालेराम ने देखी तो फिर उन्होंने आवाज़ उठाने की सोची कि ये चीज़ें गलत हैं, इसके खिलाफ आवाज़ उठाई जाए। पालेराम ने पहले वहाँ जाके लोगों को समझाया कि आप ये काम बंद कर दीजिए। अब जब उन लोगों को समझाया तो वो लोग पालेराम के ऊपर ही हावी होने लगे। पालेराम को डांट फटकार के भगा दिया। इसके बाद पालेराम ने आसपास के लोगों से इस बारे में जिक्र किया, लेकिन जो करने वाला था वो उसी इलाके का लोकल था और ठीक ठाक दबंग किस्म का इंसान था। इस वजह से कोई भी उस शख्स के खिलाफ जाना नहीं चाह रहा था। सब लोग चाह रहे थे कि अब उससे दुश्मनी मतलब जान का खतरा, घर में छोटे छोटे सबके बच्चे हैं, याद औलाद है, बीवी बच्चे वाले लोग, तो कौन ही जाए अब दुश्मनी ले। लेकिन पालेराम ने ठान लिया था कि इस चीज़ को रोक के रहूँगा। लिहाजा कुछ दिनों तक पालेराम ने आसपास के लोगों को समझाया, लेकिन जब कोई नहीं माना तो अपने कुछ विश्वास पात्र लोगों के साथ पालेराम पहुंच जाते हैं पुलिस स्टेशन, और जाने के बाद पुलिस स्टेशन में कंप्लेन दर्ज करवा देते हैं कि यहाँ पे एक रविंद्र नाम का शख्स है, माफ़ कीजिएगा राजपाल, जो अवैध खनन का काम कर रहा। अब पुलिस के पास जब कंप्लेन हुई, कायदे से पालेराम को उम्मीद थी कि जो पुलिस है वो कायदे से काम करेगी, जाएगी, अवैध खनन रोकेगी। लेकिन जैसा फिल्मों में होता है कि बड़े-बड़े माफियाओं के पैरों के नीचे पुलिस रहती है, तो जब पालेराम ने कंप्लेन दर्ज करवाई तो जो पुलिस वाले थे वो सीधा जाते हैं राजपाल के पास और वहाँ उनको बताते हैं कि आपके खिलाफ कंप्लेन हुई है और आप इस कंप्लेन को दबाने का काम कीजिए।
अब राजपाल ने जब ये बात सुनी कि पालेराम ने कंप्लेन दर्ज की है, तो राजपाल अपने कुछ दोस्तों के साथ, साथियों के साथ इस पालेराम के पास आता है और आने के बाद इनको डराता धमकाता है और कहता है कि कंप्लेन वापस ले लो, नहीं तो तुम्हारे लिए परिणाम बुरा हो जाएगा। पालेराम जब ये धमकी सुनते हैं तो कहते हैं मैं डरने वाला नहीं हूँ, मैं अपनी लड़ाई लड़ता रहूँगा। इसके बाद ये फिर जाते हैं, पुलिस कंप्लेन करते हैं और कहते हैं कि मैंने जो कंप्लेन दर्ज करवाई उसके एवज में अब मुझे धमकी मिल रही। पुलिस वालों ने फिर कोई गंभीरता नहीं दिखाई। पुलिस वाले फिर से जाते हैं और राजपाल को बता देते हैं कि आपने जो धमकी दी थी उसके ऊपर कोई असर नहीं हुआ, फिर से वापस आ रहा, कंप्लेन दर्ज करवा रहा, तो आप कुछ ऐसा ठोस कदम उठाइए जिस वजह से ये पुलिस के पास ना आए, हमें कुछ ना करना पड़े। अब राजपाल जब ये चीज़ सुनता है तो सुनने के बाद पालेराम की पिटाई करवा देता है। अब पालेराम बुरी तरह पिट जाता है, लेकिन ना ही पालेराम हार मानता है, ना ही इसके कदम लड़खड़ाते हैं। और जब इसे पुलिस प्रशासन से कोई मदद नहीं मिलती तो साल 2012 के लास्ट में जो पालेराम है पहुंच जाता है हाई कोर्ट, और हाई कोर्ट में पूरे मामले की सुनवाई करवाता है और कहता है कि इस हिसाब से जो राजपाल है वो अवैध बालू की खुदाई करवा रहा। अब हाई कोर्ट जब ये बात सुनता है, सुनने के बाद फौरन जांच का आदेश देता है। अब जब हाई कोर्ट ने आदेश दे दिया तो इधर पुलिस वालों के भी हाथ पांव फूले। उन्हें लगा शायद अब इस मामले में कुछ करना पड़ जाएगा। तो पुलिस वालों ने फिर से पालेराम को एक तरह से चेतावनी देते हुए कहा कि आप इन तमाम चीज़ों को मत कीजिए, वरना आपको दिक्कत हो जाएगी और हर जगह पुलिस प्रशासन कोर्ट नहीं रहेगा आपको सुरक्षा देने के लिए। लेकिन पालेराम हार नहीं मानते, लगातार सुनवाई पे जाते रहते हैं और इधर जब जब सुनवाई होती राजपाल की दिक्कतें बढ़ती, जो कोर्ट का शिकंजा है राजपाल के ऊपर कसता जाता। तो ऐसे ही लगातार दुश्मनी बढ़ती रही। साल दो हज़ार बीत के, साल 2012 बीत के साल 2013 आ गया और 13 भी लगभग बीतने की कगार पे था। लगातार पालेराम विरोध करते रहे, लगातार राजपाल की दिक्कतें बढ़ती रही। इसी दौरान 31 दिसंबर साल 2013 यानी 14 के एक रात पहले पालेराम सुबह सुबह अपने घर में 11 बजे ऐसे ही बैठे थे। बाकी जो बेटा था आकाश वो नौकरी पे था, रविंद्र कहीं बाहर गया था। अचानक से तीन लोग आते हैं और आने के बाद तीनों लोग अचानक से अपनी कमर से पिस्टल निकालते हैं और पालेराम के ऊपर फायर झोंक देते हैं। अब इससे पहले कि पालेराम कुछ समझ पाता, कुछ जान पाता कि कौन है, क्या हो रहा, छह गोलियां पालेराम को लग जाती हैं। छह गोली लगी, पालेराम ढेर हो गए। तब तक उनकी बीबी निकली। निकलने के बाद दोनों ने देखा और इतनी देर में जो रविंद्र था, छोटा बेटा, वो भी आ गया। तो बीबी और रविंद्र ने देखा कि जो राजपाल हैं वो और उसके दो बेटे सोनू और जितेंद्र, ये टोटल तीन लोग आ रहे हैं और इन्होंने ही गोली मारी है। इसके बाद फौरन जो रविंद्र है अपने पिता को उठाता है, उठाने के बाद हॉस्पिटल लेके जाता है। पूरे गांव में हड़कंप मच जाता है किस हिसाब से गोली मार दी गई। पुलिस कंप्लेन की जाती है, लेकिन पुलिस का जो रवैया था शुरू में भी वैसे था और अभी भी वैसे ही था।
हत्या हो चुकी थी, लेकिन पुलिस वालों ने ना ही इस मामले में कोई गंभीरता दिखाई। इधर जब हॉस्पिटल लेके गए तो पाया कि पालेराम के अंदर अब जान बची नहीं। इसके बाद हत्या का मुकदमा दर्ज करवाया गया। फौरन रविंद्र ने गवाही दी, कहा कि मैं आई विटनेस हूँ, मेरे ही सामने मेरे फादर को राजपाल और उनके बेटों ने मारा है। लेकिन पुलिस ना ही कोई सबूत इकट्ठा करती है, ना ही कोई एफआईआर कायदे के दर्ज करती है, ना कोई बढ़िया चार्जशीट बनाती है। इसके बाद ये लोग पैरवी करते रहे। अब पुलिस ही मिली हुई थी तो ना ही कोई सबूत मिला, ना ही कोई गवाह मिला। जांच पड़ताल होती रही और अंत में जब मामला कोर्ट में गया तो कोर्ट में चूंकि आकाश नौकरी कर रहा था तो जो छोटा बेटा था रविंद्र वही पैरवी कर रहा। इधर बेबी भी बेचारी कभी पुलिस के चक्कर लगाती, कभी थाने के, कभी कोर्ट के, मामला चलता रहा। लेकिन जैसे इस घटना के छः महीने गुजरते हैं, इकतीस दिसंबर साल 2013 को पालेराम की हत्या हुई थी। जैसे छः महीने गुजरते हैं और जून का महीना आता है, अचानक से जो छोटा बेटा रविंद्र है वो गायब हो जाता है। अब छोटा बेटा रविंद्र गायब, परिवार वाले परेशान, पिता की पहले हत्या हो गई। आकाश भी जब ये चीज़ देखता है तो अपनी नौकरी चाकरी छोड़ के घर पे आता है, माँ को संभालता है। पुलिस कंप्लेन दर्ज करवाया जाता है कि जो रविंद्र है वो गायब हो गया और हमें शंका है कि जो राजपाल है उसने ही कुछ किया होगा। लेकिन पुलिस वालों के कान में फिर से जू नहीं रेंगता, सारा मामला सेट था, जांच पड़ताल होती नहीं। और कुछ दिन बाद दिल्ली में एक जगह लगती है नरेला, वहाँ से फ़ोन आता है और वहाँ से पता चलता है कि वहाँ पे रविंद्र की डेड बॉडी मिली है, यानी पिता की घर में हत्या हुई। इधर जो रविंद्र है उसकी दिल्ली में हत्या हो गई। इकतीस जून की ये बात है, इक्कीस जून की। अब बेटे की भी हत्या हो गई, पिता की भी हत्या हो गई, घर में बचे दो लोग, एक माँ जिसके सुहाग और बेटे की हत्या कर दी गई, एक बेटा जो थोड़ी बहुत छोटी मोटी नौकरी करके अपने परिवार को पालने पोसने का काम कर रहा। दोनों की हत्या हो गई। इधर जब राज जो पालेराम थे उनकी हत्या का मामला कोर्ट में गया तो पुलिस वालों ने इस हिसाब से लीपापोती की थी कि कोई सबूत, कोई गवाह, कोई सुराग मिला ही नहीं, ना ही ठीक से पुलिस ने पैरवी की। इस वजह से लोअर कोर्ट ने राजपाल और बाकी लोगों को बाइज्जत बरी कर दिया। इधर जो पालेराम के बेटे थे रविंद्र, जिनकी नरेला में हत्या हुई थी, वहाँ की जांच पड़ताल में कभी पता ही नहीं चल पाया कि रविंद्र की हत्या की किसने थी। यानी दो लोगों की हत्या हो गई, जो हत्यारे थे जो चुपचाप आराम से खुले में घूम रहे थे। इसके बाद अब जब ये तमाम चीज़ें हुई तो जो बड़ा बेटा था आकाश, वो अपनी नौकरी छोड़ता है और छोड़ने के बाद साल 2014 में ये ठानता है कि मैं अपने पिता और अपने भाई के कातिलों को सज़ा दिलवाऊंगा और अपने पिता और भाई को इंसाफ दिलवाऊंगा।
अब जिम्मा तो उठा लिया, लेकिन कैसे? इधर जब पता चला कि आकाश ने यह जिम्मा उठाया है तो लगातार राजपाल की तरफ से धमकियां मिलने लगी कि जैसे तुम्हारे पिता को मारा, जैसे तुम्हारे भाई को मारा, वैसे तुमको भी मार देंगे, इसलिए ज़्यादा परेशान मत रहो, जाओ जो नौकरी कर रहे हो उसको करो और अपनी माँ का ख्याल रखो। लेकिन इधर पिता की चिता की राख, इधर भाई की जलती चिता, दोनों आंखों में खटक रही। इंसाफ तो करना था। लिहाजा अब जो आकाश से अपनी नौकरी छोड़ता है और इंसाफ की लड़ाई लड़ने लगता है। सबसे पहले पुलिस वालों से कहता है कि आप जांच पड़ताल कीजिए। पुलिस वालों से जब कहता है तो पुलिस वाले कहते हैं कि जांच पड़ताल हो गई और ज़्यादा कानून के जानकार बनो मत। और जांच पड़ताल हुई, कोर्ट का फैसला आ गया, अब कौन सी जांच पड़ताल कर दें। अब पुलिस का जब ये रवैया इसने देखा आकाश ने, तो फिर उसे लग गया कि शायद पुलिस कुछ काम करेगी नहीं। लिहाजा पुलिस महकमे और कानून के जानकारों से इसने मिलना शुरू किया, जो आला दर्जे के अफसर थे, जो ऐसे लोग जो थोड़ा सा सॉफ्ट कॉर्नर अपने दिल में रखते थे। अब ऐसे लोगों से जब ये मिलना शुरू करता है तो कई लोगों से इसने सलाह लिया, कई लोगों से इसने मशवरा लिया कि क्या करूं, कैसे इंसाफ दिलवाऊं। ऐसे ही अब अलग-अलग लोगों से इसने मुलाकात की। तो इसी दौरान इसकी मुलाकात आकाश की होती है, जो वहाँ के डीजीसी क्रिमिनल थे, यानी सरकारी वकील क्रिमिनल के, फौजदारी के, के के सिंह। जब के के सिंह से मुलाकात होती है और के के सिंह से इन्होंने कहा आकाश ने कि मेरे पिता की इस तरह से हत्या हुई है और मेरे भाई के हत्यारों का कुछ पता नहीं चला, तो आप एक काम कीजिए, मेरे केस की पैरवी कर दीजिए और मेरे पिता और मेरे भाई के हत्या के मामले को फिर से ओपन करवा दीजिए। साल 2013-14 में जब ये तमाम चीज़ें हुई तो उस टाइम जो खनन माफिया थे उनका इतना दबदबा था कि कोई भी वकील, कोई भी पुलिस वाला ऐसे लोगों के खिलाफ जाना नहीं चाहता था। तो के के सिंह ने जब ये पूरा मामला सुना तो उन्होंने कहा कि देखो, कायदे से अगर साफ शब्दों में तुम्हें बताऊं तो ना ही पुलिस वाले इस मामले में कुछ करेंगे, ना ही कोई वकील इस मामले में जल्दी पड़ेगा, क्योंकि खनन माफियाओं के अगेंस्ट कोई जाना नहीं चाहेगा। लेकिन अगर तुम्हें सच में इंसाफ चाहिए तो एक चीज़ करो, अगर तुम्हारे अंदर इतनी ही आग है बदले की तो तुम खुद वकील बन जाओ और अपना मामला ऐसे लड़ो कि कोर्ट को भी लगे कि तुम्हारी बात सही है। खुद पैरवी करो, खुद सारी डिमांड करो, तब कुछ हो सकता है। अब ये सलाह के के ठाकुर ने शायद इसलिए दी थी कि ताकि इसका हौसला टूट जाए, लेकिन इस सलाह को इसने बहुत पॉजिटिव लिया और वहीं से आकाश ने के के सिंह को अपना गुरु माना और चला गया एलएलबी करने। साल 2014 से इसने एलएलबी की शुरुआत की और लगातार 4 सालों तक जी तोड़ मेहनत करके इसने वकालत की डिग्री हासिल की। एक तरफ घर में कोई खाना देने वाला नहीं था माँ बाप को, बाप तो जा ही चुका था माँ को, तो एक तरफ थोड़ी बहुत मेहनत मजदूरी करके कहीं से खाने पीने का जुगाड़ भी करना था, अपनी पढ़ाई की फीस भी देनी थी, माँ का ख्याल भी रखना था और इधर ऐसी पढ़ाई भी करनी थी कि सारी कानून की धाराएं, सारी चीज़ें याद हो जाएं।
क्योंकि वकालत एक ऐसा पेशा है जिसमें आप वकील बनने के बाद कई सालों तक स्ट्रगल करते हैं, लेकिन ये तमाम चीज़ें इनको नहीं करनी थी। आकाश लगातार के के सिंह के अंदर प्रैक्टिस भी करते रहे, अपने केस की स्टडी भी करते रहे, लगातार मेहनत करते रहे, घर परिवार को आगे बढ़ाते रहे। साल 2018-19 में फाइनली जो के के सिंह थे, इनकी शागिर्दी में जो आकाश थे, इनको वकालत की डिग्री मिलती है और इन्होंने फिर हाई कोर्ट में अपना लाइसेंस अप्लाई किया कि मैं हाई कोर्ट से अपनी प्रैक्टिस करना चाहता हूँ, क्योंकि कायदे से लोअर कोर्ट में ये मामला हो चुका था और हाई कोर्ट ही जाना था। साल 2019 में रजिस्टर्ड वकील हुए। इसके बाद इन्होंने पहला मामला अपना ही डाला और कोर्ट में लगाया कि मेरे पिता की हत्या हुई है और पुलिस ने इस मामले में लीपापोती की है और कायदे से काम नहीं किया, इसलिए अब सीबीआई जांच होनी चाहिए। अब जब सीबीआई जांच मांगी गई तो सीबीआई जांच ऐसे मिल नहीं सकती। इधर राजपाल ने भी अपना पासा फेंका, वकील खड़ा किया, दोनों तरफ की काफ़ी बहस हुई। लेकिन जिस हिसाब से आकाश ने चार सालों में मेहनत की थी, जिस हिसाब से इसने प्रैक्टिस की थी, सामने कोई वकील टिक नहीं पाया और अंत में कोर्ट ने आकाश के पक्ष में फैसला दिया और मामले की सीबीआई जांच करवा दी। अब इधर मामले की सीबीआई जांच जब शुरू हुई, लगातार पेशियां होती रही, पैरवी होती रही, तो जो पालेराम के कातिल थे राजपाल और उनके बच्चे, इन्हें लग गया कि शायद मामला हाथ से निकल रहा और आकाश इस मामले को जीत जाएगा। लिहाजा अब इन्होंने फिर से परेशान करना शुरू किया आकाश को। कभी धमकी देते, कभी जान से मारने के लिए हमला करवा देते, लेकिन ये तमाम चीज़ें आकाश के ऊपर होती रही। आकाश ने हार नहीं मानी। अंत में जब कुछ समझ में नहीं आया तो इन्होंने एक फर्जी मुकदमा दर्ज करवा दिया आकाश के ऊपर। लेकिन चूंकि आकाश अब खुद वकील, मामला दर्ज हुआ, मामला कोर्ट में गया और यहाँ भी आकाश ने अपना मामला खुद लड़ा और लड़ने के बाद अपने आप को बाइज्जत बरी करवाया। इधर अपने आप को बाइज्जत बरी करवाया। इधर लगातार साल 2019 से ही इस मामले की सुनवाई हाई कोर्ट में होती रही। कभी आकाश हावी होते, कभी राजपाल हावी होता, ये सिलसिला बदस्तूर चलता रहा। साल दर साल गुजरते रहे, न जाने कितनी मुश्किलें आई, न जाने कितनी परेशानियां हुई, लेकिन ना ही आकाश हार मान रहा, ना ही राजपाल अपना गुनाह कबूल कर रहा। और देखते ही देखते साल 2023 आ गया। साल 2023 आने के बाद मामले की सुनवाई चलती रही। अंत में जो सीबीआई है उसने अपनी चार्जशीट दाखिल की। सीबीआई ने अपनी चार्जशीट दाखिल की। उसके बाद मामले की पैरवी आकाश खुद करता रहा। करते करते अभी 2 दिसंबर की बात है, यानी आज से बामुश्किल 20 दिन पहले की बात। 2 दिसंबर को फाइनली इस कोर्ट में हाई कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया और इस फैसले को सुनने के बाद शायद आप ऐसी पहली कहानी होगी जिसको सुनने के बाद आपके चेहरे पे एक स्माइल आएगी और एक खुशी महसूस होगी। 2 दिसंबर को हाई कोर्ट ने आकाश के पक्ष में फैसला किया और पाले राम की हत्या के इल्ज़ाम में राजपाल और उनके एक बेटे को ताउम्र जेल में रहने की सज़ा सुना दी, यानी उम्र कैद की।
अब हाई कोर्ट का जब ये फैसला आया, आने के बाद इस मामले को लोग भूल गए थे। वैसे तो अक्सर हाई कोर्ट में उम्र कैद ये तमाम चीज़ें मिलती रहती हैं, लेकिन जब ये फैसला आया और इस फैसले के बारे में लोगों ने जाना कि किस हिसाब से एक मामूली सी कॉर्पोरेट नौकरी करने वाला बेटा अपने पिता के हत्यारों को सज़ा दिलवाने के लिए लगातार मेहनत करता है, अपने आप को हाई कोर्ट जैसी जगह पे, लोअर कोर्ट में बहस करना आसान है, लेकिन हाई कोर्ट में ऐसे ऐसे वकील हैं कि आपको निगल जाएं, लेकिन लोअर कोर्ट को छोड़ के हाई कोर्ट में बहस करना, सीबीआई जांच करवाना, अपने केस की पैरवी करना और अंत में उम्र कैद की सज़ा दिलवाना, शायद एक बे, बेटे का अपने बाप को इससे ज़्यादा कोई श्रद्धांजलि या फिर इससे ज़्यादा कोई पिंडदान या कोई तिलांजलि नहीं हो सकती, जिस हिसाब से आकाश ने अपने पिता के हत्यारों का बदला लिया। खैर, अभी इस केस में दो तीन चीज़ें हैं, जैसे अभी रविंद्र के कातिल कौन है ये किसी को नहीं पता, क्योंकि पुलिस ने इतनी लीपापोती की इस केस में और इतने साल गुजर गए, साल 2014 से जोड़ें अब 24 आने ही वाला है, तो लगभग लगभग 10 साल, तो 10 सालों में अब बहुत चीज़ें बदल गई, लेकिन जिस हिसाब से आकाश ने काम किया काबिल तारीफ़ है। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी, और इस कहानी को ख़त्म करो उससे पहले मैंने आप लोगों से कहा था कि अब दूसरे चैनल पे एनिमेटेड यानी ग्राफिक्स, वीडियोस और संबंधित तस्वीरें, ये तमाम चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। तो वो चीज़ें अब आज से या कल से ही आ रही हैं, तो आप लोग जाइए देखिए, कोई कमी लगे तो सजेस्ट कीजिए, नहीं लगे तो प्यार दीजिएगा। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी, और आपसे कल फिर मुलाकात हुई किसी दूसरी कहानी के साथ। तब तक अच्छे रहिएगा, खुश रहिएगा, अपना ख्याल रखिए, अपने देश का ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।